Hello and welcome students. तो आज आपको पता है कि हमने महा क्विज रिवीजन क्विज जो करना है, जो 16 टू 31 मार्च का हमने पहले भी किया है 1 टू 15 मार्च के क्वेश्चंस। अब बात थोड़ी सी मैं कर लेता हूँ कि हमने ये वीडियो को मैंने पहले ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि पहले जब, जब हम लाइव क्वेश्चन करते थे एमसीक्यू तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट थे जो जल्दी पिक कर लेते थे क्वेश्चन को, और कुछ स्टूडेंट की जो स्पीड है वो स्लो है उनके कंपैरिजन, ठीक है। तो हर एक का अपना अपना टाइमिंग, अपना अपना स्टाइल होता है। तो जिनकी स्पीड थोड़ी सी स्लो रहती थी उनको पता नहीं चलता था, वो दूसरे का आंसर तब तक दूसरे आंसर दे देते थे। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, आपने ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आपने वीडियो का क्वेश्चन देखना है, उसके बाद उसको स्टॉप करना है, अच्छे से क्वेश्चन देख के अपने आंसर लगाना है, उसके बाद कितने गलत हुए, ठीक है जी। उसके बाद कमेंट बॉक्स के अंदर रखने हैं, क्योंकि उसके बेसिस के ऊपर हमें पता चलेगा कि आपकी अभी तक कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो और आगे हमें और क्या-क्या करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो इसीलिए आपका एक एनालिसिस हमें मिल जाएगा, उसी के लिए हम ये पहले रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन, ठीक है जी। आपकी स्क्रीन पे ये रहा, project rehab aims to provide affordable houses in the rural areas, पहली statement. Gram Sadak Yojana is implemented by ministry of rural development, दूसरी स्टेटमेंट। थर्ड स्टेटमेंट है KVIC society registered under the society registration act 1860। तो करेक्ट बताना है, select the correct answer using codes given below. तो अच्छे से क्वेश्चन पढ़ा आपने। First option is 2 only, second is 2 and 3 only, first third is 1 and 3 only, last is all the above, ठीक है। तो इसको ध्यान से आपने पहले देख लेना है कि क्या इसके अंदर पूछा गया है। तो अभी वीडियो को स्टॉप करो और इसको देख के अपना आंसर निकालो, ठीक है जी। चलिए बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आंसर 2 ओनली है, क्यों? क्योंकि देखो प्रोजेक्ट रिहैब तो ये इससे रिलेटेड ही नहीं है हाउसिंग से। हमने जब आ, हनी मिशन के बारे में पढ़ा था तब ये प्रोजेक्ट पढ़ा था। केवीआईसी स्टैट्यूटरी बॉडी है अगर हम देखें तो, है ना। बी बॉक्सेस ये हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद केवीआईसी स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपने ध्यान रखना है, जैसे रिहैब नाम मिलता जुलता है तो ऐसा ना हो कि आप वहाँ पे कंफ्यूज हो जाओ। सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, मेरा राशन ऐप, ठीक है जी। अब इसके बारे में फर्स्ट क्वेश्चन है, स्टेटमेंट है, the app helps to food to get food food grain at subsidise prices, पहली statement. Second statement is it is applicable in all 8 schedule languages, ठीक है जी। अब third is it also support biometric authentication, ठीक है। तो ऑप्शन क्या क्या है, 1 only, 2 only, 1 and 3 only, 2 and 3 only, ठीक है। ये 16 मार्च मार्च का हमने करंट अफेयर किया था, वहाँ से मैंने क्वेश्चन बनाया। तो पहली स्टेटमेंट देखते हैं, app helps to get food grains at subsidise price. आपको पता है मेरा ration one nation one ration card वाला हमने पढ़ा था, है ना, उसके अंदर ये ऐप बनाई गई है, तो ये तो ठीक है। 8 शेड्यूल लैंग्वेज के अंदर अवेलेबल है, ये गलत है, ठीक है जी। इट ऑल्सो बायोमेट्रिक, ये भी ठीक है। तो हमारा आंसर आ गया 1 एंड 3 ओनली। तो आपको पता है यहाँ पे हिंदी and English. उसके बाद गवर्नमेंट ने बोला कि 14 रीजनल लैंग्वेज के एक्सपेक्टेड है कि हम इसके अंदर भी इसको लेके आएँ। तो ऐसा नहीं है कि जो एट शेड्यूल के अंदर लैंग्वेजेस हैं उसके बेसिस के ऊपर ही यहाँ पे इसके बारे में बात की गई है। आगे बढ़ते हैं, थर्ड क्वेश्चन 16 मार्च से है। India is self sufficient in non ferrous metal industry, first question statement. Second is India's per capita copper consumption is higher than world's average. Third is the recent national steel policy helps to boost recycling of non ferrous metal in India. Option is 1 only, 2 and 3 only, then 1 and 3 only, none of the above. ठीक है, तो स्टॉप करो और देखो इसको। अब देखते हैं, पहला सेल्फ सफिशिएंट है, ऐसा कुछ है ही नहीं, इंडिया सेल्फ सफिशिएंट कहाँ से आ गया है ना। तो हमने ये पॉलिसी भी पढ़ी थी उसके अंदर भी। Second is India per capita copper consumption is higher than world's average, ये भी नहीं है, है ना, तो कम है वर्ल्ड से। तो क्योंकि पर कैपिटा इंडिया की पॉपुलेशन ज़्यादा है तो मोस्टली जब पर कैपिटा निकालते हैं तो इंडिया लोअर ही आता है। तो रिसेंट नेशनल स्टील पॉलिसी जो आई है वो बूस्ट करेगी non ferrous metal in India. Non ferrous नहीं है ये, स्टील तो आपकी है ही फेरस है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर बनता है नन ऑफ the above. अगर हम यहाँ पे देखें, हमने पढ़ा था जब, ठीक है जी, हैवी डिपेंडेंस है इंपोर्ट के ऊपर नॉन फेरस, तो सेल्फ सफिशिएंट तो है ही नहीं है, है ना। उसके बाद और स्टेटमेंट देखें, per capita copper consumption is expected to increase, कि वन के जी तक हम ले जाएंगे बाय 2025। वर्ल्ड एवरेज 2.7 के जी ऑलरेडी है, तो उससे तो बहुत कम है हमारी, ठीक है जी। उसके बाद नॉन फेरस एंड फेरस, यहाँ पे देखो मैंने ये करवाया था, आपकी पीडीएफ के अंदर भी है, स्टील इज अ फेरस। तो वहाँ पे पूरी स्टेटमेंट को वर्ड टू वर्ड पढ़ना है आपने, क्योंकि एक भी वर्ड वहाँ पे चेंज हुआ तो आपको गलती लग सकती है। आगे चलते हैं, Central Advisory Board of Education was constituted on recommendation of Sargent report. तो आप जब हिस्ट्री में पढ़ते हो इसको, है ना। सेकंड स्टेटमेंट है All India Council for Technical Education AICTE got statutory status under Right to Education Act 2009। तो select the correct codes given below, 1 only, 2 only, both 1 and 2, ठीक है जी, नन ऑफ the above. तो यहाँ पे हमने देख लिया कि कैब, अब देखो ये क्वेश्चन अभी रिसेंट न्यूज़ के अंदर था, हमने पढ़ा हुआ है, लेकिन इसका क्वेश्चन जो फॉर्मेशन है ये हिस्ट्री से रिलेटेड करके बनाई गई है, ठीक है। तो आपको सभी सब्जेक्ट की जो रिलेट, रिलेट करना है एक दूसरे से, ये हमारा, हमारा भी एम है और आपका भी रहना चाहिए और UPSC का भी यही एम है, ठीक है। तो एक ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग के लिए तो यहाँ पे नन ऑफ the above आएगा, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि कैब जो है उस सर्जियंट प्लान मैंने आपको हिस्ट्री करवाई थी, तो ये उससे पहले एक कमेटी बन गई, ऑल्दो ये बना कैब उससे भी पहले है, ठीक है। 1945 के अंदर AICTE फॉर्मेशन हुई, ठीक है जी। तो AICTE एक्ट अलग से बना, ऐसा नहीं है राइट टू एजुकेशन एक्ट तो बहुत बाद में आया है, ठीक है। तो अगर हम उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं तो उन्होंने लिखा CAB is apex advisory body, ठीक है, इस जो बनी है आपकी 1920 के अंदर एस्टेब्लिश हुई थी, बट उसके बाद डिसॉल्व हो गई अगेन एंड देन 1935 के अंदर ये एग्जिस्टेंस के अंदर आई। तो यहाँ पे अगर ऑफिशियल साइट के ऊपर स्टार्टिंग के अंदर ये लिखा हुआ है, जहाँ से मैंने ये इसको निकाला है पेज को, तो आपको ये भी समझ आना चाहिए, <clears throat> ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं fifth question, सेवनटीन मार्च का, as per recent turtle in trouble report, ten percent of the top fifty species threatened species are in India. Which among the following species is mostly seen in central India? तो सेंट्रल इंडिया के अंदर कौन सी स्पीसीज यहाँ इनमें से देखी जाती है? तो ये क्वेश्चन <clears throat> आपको पता है कि लास्ट ईयर भी दो क्वेश्चन लोकेशन बेस्ड आए हुए थे, northern river terrapin, red crown roofed turtle, narrow headed soft shell turtle, black soft shell turtle. ठीक है, तो आंसर हमें पता है नैरो हेडेड, क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है ये सारा। तो अगर मैं थोड़ा सा साइड पे जाऊँ तो आप देखोगे यहाँ पे, तो ये एरिया देखो, ठीक है, ये वाला यहाँ पे है नदर्न रिवर टेरापिन। उसके बाद आगे चलते हैं रेड क्राउन रूफ टर्टल, ठीक है जी, चंबल के आसपास है। तो ये आपको इसकी जो लोकेशन है मैंने ये करवाई हुई है क्लास के अंदर, ये वाले एरिया के अंदर मिलती है। उसके बाद आगे चलते हैं ब्लैक सॉफ्ट शेल टर्टल, ये तो आपका असम के अंदर है, कैप्टिविटी के अंदर है, है ना, एक्सटिंक्ट है नियर, तो ये वहाँ और कहीं मिलेगा ही नहीं। उसके बाद narrow headed soft shell turtle, तो यहाँ पे देखो, तो ये सेंट्रल इंडिया और यहाँ पे ईस्टर्न पार्ट, ये पूरे जो ग्रेटर पार्ट के अंदर मिलता है as compare to other species. ठीक है, सेवनटीन मार्च का क्वेश्चन देखते हैं। Heavy metals have high atomic weight and density than water, पहली statement. Second, they can be easily separated as they settle down in still water. Third statement, they can be toxic if accumulated in human body. हमने पढ़ा है कि फाइव टाइम्स अगर एटलीस्ट हो, जो मोस्ट ऑथेंटिक डेफिनेशन है, है ना, वाटर से, उसको हैवी मेटल बोलते हैं। They can be easily separated, separate तो होते नहीं क्योंकि वो लिपोफिलिक ज़्यादातर होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, जो अगर वाटर भी पीते जाओ तो इतनी जल्दी एलिमिनेट नहीं होते। They can be toxic if accumulated in human body, ये हमने पढ़ा भी था। आर्सेनिक है ना, मरकरी, उनकी हमने डिजीज़ भी की थी क्लास के अंदर कि कौन कौन सी होती है। ठीक है जी, तो हमारा वन एंड थ्री ओनली। तो यहाँ पे देखो हमने अभी एक फाइबर मेम्ब्रेन बनाई है जिससे वो जल्दी ही अपना ईजिली हम उसको सेपरेट कर सकते हैं, फिल्टर आउट कर सकते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पे क्या है definition, atomic weight and density at least five times greater, ठीक है, अकॉर्डिंग टू एनसीबीआई, तो जो मोस्ट ऑथेंटिक डेफिनेशन मानी जाती है। Arsenic, cadmium, chromium, lead, mercury, ये सारे उसके अंदर आते हैं, हमने ये पढ़ा था। ठीक है, ओके, नेक्स्ट सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं। National parties for free, national parties are free to use their reserved symbol across India. तो रिजर्व सिंबल जो है, है ना, अगर मान लो नेशनल पार्टी किसी का है तो क्या वो अक्रॉस इंडिया फ्रीली यूज कर सकते हैं? Second statement, no two political parties in India have same election symbol, ये हो गया। तो कौन सी करेक्ट है? One only, two only, both one and two, none of the above. अब देखो यहाँ पे नेशनल पार्टी तो अपना रिजर्व सिंबल आपको पता है, है ना, हमने किया था सिंबल के ऊपर पूरी डिटेल के अंदर, तो सिंबल मिलते हैं इनको। No two political parties, political party का सेम सिंबल हो सकता है, ठीक है, तो ये मैंने एक क्वेश्चन भी करवाया था आपको, ठीक है जी। अब हम्म, ठीक है, तो यहाँ पे इनकरेक्ट पूछा हुआ है तो वो आपने ध्यान रखना है। तो यहाँ पे इनकरेक्ट कौन सा है, सेकंड, ठीक है। अब देखते हैं, can two political parties in India have same symbol. देखो अगर मान लो सपोज करो किसी भी स्टेट के अंदर दो पॉलिटिकल पार्टीज आ जाती हैं, एक जम्मू कश्मीर से आ जाती है, कहीं और से आ जाती है, उनका सेम सिंबल है, अगर तो साथ में मिलकर लड़ रही हैं तो वही सिंबल रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर अगेंस्ट वन अनदर लड़ रही हैं ईच अनदर, तो फिर क्या होगा, इलेक्शन कमीशन देखेगा कि एक और सिंबल उसको दूसरी पार्टी को दिया जाएगा, ठीक है। तो ये कौन-कौन सी पार्टी के, अ, सिंबल सेम है, ये मैंने सारी आपको एग्जाम्पल भी दी थी, तो ये याद रखना क्योंकि इलेक्शन, अ, इस टाइम काफ़ी न्यूज़ के अंदर है। आगे देखते हैं, tiger reserve has a dry and hot climate, it represent only tiger population with ecological and behavioural adaptation of tiger unique to Terai region, the reserve is. तो पहले वहाँ पे ऊपर दे दिया है कि उसके जो भी, अ, क्या बोलते हैं करेक्टरिस्टिक्स हैं, है ना, किसी भी एरिया के, वो उसने बता दिए कि ये एक ऐसा टाइगर रिजर्व है जहाँ पे ड्राई एंड हॉट क्लाइमेट है, ठीक है, और टेराई रीजन का यूनिक वहाँ पे कॉम्बिनेशन मिलता है। तो कौन सा ये टाइगर रिजर्व है? Valmiki tiger reserve, Pilibhit tiger reserve, Buxa tiger reserve, none of the above. तो हमने ये पढ़ा हुआ है, पीलीभीत है, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, डेफिनेटली हमने ये किया हुआ है, तो आपके पीडीएफ के अंदर भी ये होगी इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ से वो क्वेश्चन बना है। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं तो आपको उसका क्लाइमेट वगैरह वो ध्यान में रखना पड़ेगा। नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, consider the following statement in context to Udan scheme. First, it is implemented by ministry of commerce and industry. Second, aims to make air travel affordable and widespread. Third, the scheme will be jointly funded by central government and state government. So select the correct answer using codes given below. First statement है 1 only, then 2 and 3 only, 1 and 3 only, none of the above. तो अब स्टॉप करो और देखो इसको, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी नहीं आएगी, क्यों? क्योंकि ये उड़ान स्कीम अलग है, वो उड़ान अलग है, उड़े देश का आम नागरिक, वो उड़ान UDAN है, ठीक है। तो यहाँ पे तो क्वेश्चन के अंदर पूछा गया, वो तो नीचे कोई भी स्टेटमेंट वहाँ पे फिट नहीं बैठती, ठीक है जी। तो यहाँ पे देखें अगर उड़ान स्कीम, तो जम्मू एंड कश्मीर को ये मैंने पूछा भी था क्वेश्चन, है ना, तो उसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने स्टार्ट की थी, ठीक है जी। तो ये आपने ध्यान रखना है, क्वेश्चन भी अच्छे से पढ़ना है और आंसर भी फिर निकालना है अच्छे से, स्टेटमेंट को ध्यान में रखना है। टेंथ क्वेश्चन देखते हैं, under the Indian council act 1909 first time a separate department was set up with an accountant general, पहली statement. Second, as per CAG act 1971 CAG reports need to be laid before state legislature within 1 month. Third statement, in India CAG is not a member of a parliament. Select codes given below, right? तो first only, 1 only, 2 and 3 only, 3 only and all of the above. तो कौन सा इसमें से करेक्ट है? तो यहाँ पे देखो 3 ओनली, क्यों? क्योंकि हमने जब पढ़ा था कि जो 1970 एक्ट है वहाँ पे कोई टाइम लिमिट नहीं है, ठीक है, यहाँ पे वन मंथ लिखा हुआ है, ठीक है। तो 1909 के अंदर जो बोला गया कि सेपरेट डिपार्टमेंट, ये तो बहुत पहले पड़ गया, बन गया था, हमने जब हिस्ट्री ट्रेस की थी, ठीक है जी। ये बना है फिफ्टी, 1858 के अंदर सेपरेट डिपार्टमेंट बनाया गया, हमने जब हिस्ट्री ट्रेस की थी। गवर्नमेंट एक्ट 1858 आ गया। उसके बाद 1884 के अंदर पहली बार जो सीएजी का नाम है वो टर्म यूज़ की गई है, ठीक है। उसके बाद दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है, CAG is not a member of parliament in India, it is a member of house in house of common, तो ये आपने ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद हमने ये भी किया था CAG does not prescribed rigid time limit. अभी मैंने उसके ये उसके कंटेक्स्ट में करवाया था कि जो बहुत सारे पांच स्टेट के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, तो पांच स्टेट के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, जितनी भी सीएजी की रिपोर्ट्स हैं किसी ने भी उनमें से हाउस के अंदर रखी नहीं है। क्यों? क्योंकि जो भी रिपोर्ट है तो उनको लगता है कि भाई इलेक्शन है तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए हमने ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन फॉर्म हो जाते हैं। एटीन टू नाइनटीन मार्च में जो हमने करंट अफेयर किए थे उसके अंदर क्वेश्चन है, consider the following in context to ASER report and NAS report. ASER is a school based survey whereas NAS is a household based survey. ASER's reading, ठीक है, ASER reading and arithmetic assessment are administered one on one in oral format, ठीक है। NAS assessment is based on pen and paper test. तो select the correct using answer given below, one only, two and three only, ठीक है, ठीक है, ये आंसर लग गया है, ठीक है। तो वन एंड थ्री ओनली, तो मेरे से गलती से स्लाइड वो आगे वाली चली गई, कोई बात नहीं, ठीक है। तो आपने अपने हिसाब से देखना है इसको। तो वन फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, क्यों? नास जो है आपका स्कूल बेस्ड एनसीईआरटी करवाती है, तो वहाँ पे स्कूल बेस्ड सर्वे रहता है, वहाँ पे पेन एंड पेपर के थ्रू बहुत सारी लैंग्वेज का टेस्ट टेस्ट होता है। जो एसर है वो घर घर जाके ओरल टेस्ट लेती है। इट मीन्स कि नास के अंदर सिर्फ स्कूल वाले बच्चे कवर होंगे, लेकिन एसर के अंदर सारे बच्चे कवर होंगे, है ना। तो यहाँ पे हमने डिफरेंस किया था, तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है, दोनों के अंदर, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, twelfth question, which of the following statement is incorrect? The Indian rhinoceros, यहाँ पे इनकरेक्ट नहीं, यहाँ पे करेक्ट आएगा, ठीक है। The Indian rhinoceros is regionally extinct in Pakistan. Javan rhinos are also known as Asian two horned rhinos. Manas wildlife sanctuary is known as mini Kaziranga, ठीक है। तो two only, one and three only, two and three only, all of the above. तो पहली देखते हैं, इंडियन राइनोसेरस एक्सटिंक्ट, ये ठीक है। जावा राइनो नहीं, ये गलत है, है ना। तो मानस वाइल्ड लाइफ ये भी गलत है। तो आपका फिर आंसर क्या बनता है? टू एंड थ्री, ठीक है, वो वो इनकरेक्ट ही पूछा गया है, सही है।
ठीक है, तो इनकरेक्ट ही पूछा गया, मुझे गलती लगी कि क्वेश्चन कोई और है ये, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ध्यान रखना है। तो इनकरेक्ट पूछा गया, तो इनकरेक्ट पहली स्टेटमेंट तो करेक्ट है, उसके बाद दूसरी स्टेटमेंट जावा नहीं वो सुमात्रन राइनो है, तो हमने जब राइनोज के बारे में पढ़ा था, है ना, तो उसके बाद हम देखते हैं कि जो great one horn rhino largest है, रीजनली एक्सटिंक्ट है पाकिस्तान के अंदर, सही है। काजीरंगा के अंदर सेवेंटी परसेंट राइनोज है, याद रखना। अफ्रीकन राइनो के बारे में पढ़ा था हमने, जावन राइनो के बारे में पढ़ा था, जावन राइनो को लेसर वन हॉर्न राइनो कहते हैं, ये क्वेश्चन आ चुका है UPSC के अंदर, ठीक है। उसके बाद Sumatran rhino, Asian two horn rhino, ठीक है जी। अगर आपको ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि जैसा UPSC ने पूछा था कि इंडिया के अलावा वर्ल्ड के अंदर कहीं पे जो हमारे वन हॉर्न राइनो है उसके अलावा जो इंडिया नेपाल है ना, उसके अलावा कहीं पे और मिलते नहीं है, तो ऐसा इस टाइप का क्वेश्चन आया तो लेसर वन हॉर्न राइनो मिलते हैं, ठीक है जी, टू हॉर्न राइनो मिलते हैं, तो ये ध्यान रखना है आपने। तो उसके बाद ये भी हमने पढ़ा था पोबितरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो ये हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन है वन हॉर्न राइनो की, यहाँ पे इसको मिनी काजीरंगा बोलते हैं। Okay, thirteen question one, recently Aseem portal seen in news is implemented by, किसने असीम पोर्टल को इम्प्लीमेंट कर रही है, कौन सी ऐसी मिनिस्ट्री है? Ministry of rural development, ministry of power, ministry of skill, ministry of education. तो इसके अंदर अगर हम देखें तो मिनिस्ट्री ऑफ स्किल है, हमने ये पढ़ा हुआ है। यहाँ पे देखो Atmanirbhar skilled employee and employer mapping, यहाँ पे जो भी डिमांड और सप्लाई को मैच करने के लिए पोर्टल हमने लेके आए थे, ठीक है। उसके बाद देखो स्टेटमेंट देखो फोर्टीन क्वेश्चन की, ठीक है, एक बार देखो तो यहाँ पे फोर्टीन क्वेश्चन की स्टेटमेंट क्या है, कोड ऑन वेजेस एक्ट 2019, हमने एक कोड कर लिया था, ठीक है, बाकी कोड हमारे रहते हैं, तो एक कोड जो किया हमने उसके बारे में क्वेश्चन है यहाँ पे। तो क्वेश्चन क्या कहता है कि as per code wages include, के जो कोड है उसके अकॉर्डिंग वेजेस की डेफिनेशन क्या है, ठीक है। तो वेजेस की डेफिनेशन के अंदर क्या है, salary, allowance and bonus payable, number one. Second है minimum wages decided by centre and state must be higher than floor wage, second statement. Third is it prohibited employer from deduction of wages to limit exploitation of employee. तो यहाँ पे सिलेक्ट करेक्ट कोड टू ओनली, ठीक है जी, उसके बाद two and three only, then one and three only, ठीक है जी। तो उसके बाद क्या है, ऑल ऑफ the above. तो ध्यान से देखकर क्वेश्चन का आंसर बताइए, ठीक है, स्टॉप करिए वीडियो। तो अब देखो पहली एक है वेजेस की डेफिनेशन क्या है, as per code wages include salary allowance, तो मैंने बताया था कि वहाँ पे बोनस आपका नहीं आएगा, तो पहली स्टेटमेंट हमारी गलत होगी। दूसरा minimum wages decided by centre और state government must be higher than floor wage, ये हमने पढ़ा है।
ठीक है। Then it prohibited employer from deduction of wages to limit exploitation employ, ये गलत है, है ना, हमने पढ़ा हुआ है कि भाई ऐसा तो नहीं है, फिर तो आप एम्प्लॉय जो है अपनी मन मर्जी करेंगे, उनकी जब वेज ही डिडक्ट होगी, है ना। तो अगर आपने ये कोड पढ़ा भी नहीं तब भी आप देख सकते हो थोड़ा सा कि हाँ ये ऐसा नहीं हो सकता, अदरवाइज प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, ठीक है जी। तो देखते हैं आंसर टू ओनली हमने पढ़ लिया। तो यहाँ पे देखो डज नॉट इंक्लूड बोनस, हमने जब पढ़ा था वेजेस एक्ट, ठीक है जी। उसके बाद minimum wage decided by central government and state government must be higher than, ठीक है जी। उसके बाद चलते हैं wages declared on deducted on certain grounds. तो सर्टेन ग्राउंड कौन कौन सी, मान लो फाइन्स है, एब्सेंस फ्रॉम ड्यूटी है। अगर ये यहाँ देखो, अगर वह मान लो सपोज करो कि वेजेस डिडक्ट ही नहीं करनी, फिर तो काम ही खत्म है, है ना, फिर वो घर ही बैठा रहेगा बीवी के पास, फिर आएगा ही नहीं, वो कहेगा ठीक है चलता रहेगा, तो फिर यहाँ पे डिडक्ट नहीं होगी वेज, है ना। तो ऐसा कोई बनता नहीं है। अगर आपने वेजेस ट्वेंटी कोड्स नहीं भी पढ़े तो उसके बिना भी आप इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा ये थर्ड स्टेटमेंट को तो करेक्ट कर सकते थे, ठीक है जी। चेनाब रिवर के ऊपर कौन कौन से प्रोजेक्ट हैं? Salal dam, Ratle dam, then Tulbul project, Kishan Ganga project. Option है जी one and two only, two and four only, two three and four only, one two and four only. तो हमने ये पढ़ा हुआ है <clears throat> डिटेल के अंदर, तो बहुत सारे आपने लाइव चैट के अंदर इसके आंसर भी दिए थे, वन एंड टू ओनली है, है ना। तो किशन गंगा रतले प्रोजेक्ट, उसके बाद हमने तुलबुल प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ा था जब हमने इंडस वाटर ट्रीटी पढ़ी थी उस टाइम पे ये सारा डिस्कस किया था। तो हमने सारी ट्रीटी पढ़ ली ऑलमोस्ट, इंडस वाटर ट्रीटी पढ़ ली, गंगा वाटर ट्रीटी पढ़ ली, है ना, तीस्ता के बारे में भी पढ़ लिया है, ब्रह्मपुत्रा के बारे में पढ़ लिया है। Okay, consider the following statement in context to algae. Sixteen question है, एल्गी के बारे में बताओ। First statement is algae are healthy source of carbohydrate, fats and protein. Second, it is a first generation biofuel. Third, climate change can increase the growth of algae. Select the correct answer using codes given below. One only, two and three only, three only, one and three only. तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि एल्गी है, algae source of carbohydrate, protein और फैट का, ये सही है। Then it is the first generation of biofuel, नहीं, थर्ड जनरेशन है, मैंने बताया first generation food, second non food, third algae. Algae को अलग क्यों किया था? क्योंकि इसकी फर्टिलाइजर की डिमांड ज़्यादा थी, इसलिए पहले सेकंड जनरेशन के अंदर था, उसके बाद थर्ड के अंदर कर दिया। क्लाइमेट चेंज कैन इंक्रीज, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जब सी ओ टू आपकी बढ़ेगी क्लाइमेट चेंज से तो ऐसा बोला जाता है कि जो एल्गी की ग्रोथ भी बढ़ सकती है, ठीक है। बाकी बढ़ेगी कितनी बढ़ेगी, या फिर थर्मल अपना ये वाटर के अंदर जो स्ट्रेटिफिकेशन होती है उसके कारण डिक्रीज हो जाएगी, ये तो फ्यूचर के अंदर बात है, लेकिन आपकी ये स्टेटमेंट करेक्ट है। तो वन एंड थ्री ओनली। ओके, तो ये हमने पढ़ा हुआ है एल्गी के बारे में, ये डिटेल में उसका सिग्निफिकेंस भी पढ़ा था, ठीक है, जब न्यू स्पीसीज रेड एल्गी की आई थी। Okay, seventeenth question, recently Tsushima Strait seen in news is located between, first is Russia and USA, second is China and Korea, third is New Zealand Australia, fourth is Korea and Japan. तो अगर हम देखें इसके अंदर तो कौन सा है, कोरिया एंड जापान है, हमने ये पढ़ा हुआ है, ठीक है जी। तो ये आपकी रही यहाँ पे, ठीक है, ये सुंगरू है, सुंगरू स्ट्रेट, तो ध्यान में रखना है। मैंने बोला था कि सी ऑफ जापान को अच्छे से पढ़ना, जब नॉर्थ कोरिया ने मिसाइल भी लॉन्च की है, ठीक है। Okay, 26 to 29 March के अंदर देख लेते हैं क्या है। Consider the following statement in context to United Nation peace keeping force, उसके बारे में बताओ। First statement, to deploy peace keeping forces consent of party is needed. Second, decisions about the maintenance and expansion of peacekeeping forces operations are taken by UNGA through voting. Third statement, the India is the largest troop contributing country in UNPKF. Select code 1 only, 2 and 3 only, 3 only, 1 and 3 only. तो स्टॉप करके अपना देखो आंसर क्या बनेगा अपने हिसाब से। पहला है कि कंसेंट ऑफ पार्टीज, बिल्कुल ठीक है, ऐसा नहीं किसी कंट्री के अंदर भी चले जाएं तो ये काम नहीं होगा। दूसरी बात कि उसका जो भी मेंटेनेंस का डिसीजन यूएनजीए लेती है थ्रू वोटिंग ना, फिर तो बहुत बड़ा यूएनजी की पार्टी अब सारी कंट्री आएंगी, वोटिंग होगी, है ना, तो यहाँ सिक्योरिटी काउंसिल ले लेती है, तो ठीक गलत है। India is largest troop contributing, ये भी गलत है। India is among the largest not the largest, तो हमने ये पढ़ा है डिटेल के अंदर। कंसेंट ऑफ पार्टीज, ठीक है, डिसीजन है जो सिक्योरिटी काउंसिल लेती है, ये भी हमने पढ़ा है। उसके बाद फर्स्ट ये यहाँ पे देखो, मैंने ये बताया था आपको जो रिसेंट है ना 2021 का डेटा है उनकी ऑफिशियल साइट के ऊपर, तो यहाँ पे जो इंडिया का रैंक है फिफ्थ रैंक है, ठीक है जी, तो बांग्लादेश नंबर 1 है, ठीक है। Nineteenth question, which among the following recently introduced business responsibility and sustainability report किसने की है? SEBI, RBI, ministry of commerce, ministry of corporate affair. Simple है क्योंकि इजी क्वेश्चन भी रखने पड़ते हैं, दोनों का मिक्सचर हम करते हैं। तो ये पहले तो ऐसे क्वेश्चन अगर आपने पढ़े हैं तो आपको आते हैं, अदरवाइज नहीं आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कोई कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग कोई इतनी बात नहीं रहती। तो यहाँ पे देखो सेबी ने रिलीज किया ये रिपोर्ट, हमने डिस्कस किया हुआ है। Recently Nacaduba Sinhala Ramaswamy seen in news is Sinhala group of Sri Lanka, है ना, बटरफ्लाई स्पीसीज दो, सी है invasive species in Rajasthan, fourth is Rohingya community. तो हमने ये पढ़ा है, मैंने आपको बताया भी था, ऐसा नाम है कि भाई आपको लगता है कि कुछ ना कुछ ऐसे ऑप्शन आ जाते हैं, आपको लगता है कि अगर कॉमन सेंस के बेसिस के ऊपर जाओगे तो वो होगा, लेकिन यहाँ पे बटरफ्लाई स्पीसीज का नाम रखा गया, हमने पढ़ा है ये, है ना। तो यहाँ पे सिक्स लाइन ब्लू बटरफ्लाई के अंदर ये क्वेश्चन बना था, फ्रेम हुआ। ओके, थर्टी एंड 31 March के अंदर देख लेते हैं। Consider the following statement in context to motor vehicle amendment act 2019। First, a person who render emergency medical and non medical assistance to victim Is not be liable for civil and criminal action, ठीक है, अगर मान लो कोई हेल्प करता है तो उसके ऊपर कोई क्रिमिनल या सिविल एक्शन नहीं होगा। दूसरा, it provide the road safety board at central, state and district level. Third statement, it provides for motor accident claim tribunal which was missing in previous act. Option है 1 only, 1 and 3 only, 2 and 3 only, all of the above. तो देखो पहला क्या है कि हाँ ठीक है, ये बोल दिया उन्होंने, है ना, कि भाई अगर कोई हेल्प करता है तो उनकी, उनको कुछ नहीं बोलना, क्योंकि अदरवाइज बहुत से आपने ऐसे इंसिडेंट और वीडियो भी देखी हुई हैं जहाँ पे ये सारा काम चलता रहता है। उसके बाद नेशनल रोड सेफ्टी बोर्ड बनाया है, सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट ऐसा कुछ बात नहीं की गई उसके अंदर। Then it provide for motor accident claim tribunal, ये पहले ही ऑलरेडी एक्ट के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पे देख, ये देखो क्लेम एक्ट के अंदर हमने पढ़ा था, ये 1988 एक्ट के अंदर ऑलरेडी है, ठीक है। ये कोई भी मान लो किसी का एक्सीडेंट हो गया, वहाँ पे विक्टिम क्लेम अपने पैसे वगैरह का लेगा, उसके लिए ये है, ठीक है जी। उसके बाद गुड समारिटन के बारे में हमने पढ़ा था कि कोई भी सिविल एंड क्रिमिनल एक्शन नहीं होगा। Then national road safety board बनाया गया, ठीक है, सेंट्रल लेवल पे, जो स्टेट और सेंटर को जो भी अपना गाइडेंस देगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं consider the following statement in context to investor education and protection fund, इसके बारे में बताओ। It is established under Companies Act 1956 by Companies Amendment Act 1999, पहली स्टेटमेंट। दूसरा, government use education cess under IEPF for investor awareness. Third statement, IEPF authority was set up under the ministry of corporate affair. तो अब देखो ये स्टेटमेंट तो गलत है, क्यों? क्योंकि सेस नहीं है, कोई भी अगर आया तो उसका डिविडेंड है ना, जैसे मान लो बहुत सारे शेयर्स हैं, ठीक है, उसका डिविडेंड हो गया, जहाँ किसी ने मनी क्लेम ही नहीं की, वो सारी मनी इसके अंदर जाती है, ठीक है, एजुकेशन सेस के अंदर इसके अंदर कुछ रखा नहीं गया, ठीक है। <coughs> तो ये स्टेटमेंट हमारी गलत थी। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के अंदर स्टैट्यूटरी बॉडी है, हमने डिस्कस किया हुआ ऑलरेडी, ठीक है। आगे चलते हैं ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन। तो अब जैसे ट्वेंटी एंड ट्वेंटी सेकेंड मार्च का हमारा पहला रह गया था, तो इसको इसके क्वेश्चन अभी हैं। पहले aluminium air batteries are set to be lower cost batteries as compare to lithium ion battery. तो हमने क्लास के अंदर लेड एसिड, उसके बाद lead acid versus lithium ion battery and then lithium ion versus aluminium air battery, तीनों के बारे में पढ़ा है, ठीक है, डिटेल के अंदर। तो पहली स्टेटमेंट है aluminium air batteries are set to be lower cost battery as compare to lithium ion battery, right. Second statement देखो, aluminium air batteries are easier to recharge than lithium ion battery. Third is India is among the largest producer of aluminium air batteries in the world, ठीक है।
अमंग है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले देखो aluminium air battery set to be lower cost, ठीक है। अब ऐसा नहीं है, रिचार्ज उसको करना मुश्किल है थोड़ा, यहाँ पे बैटरी स्वैपिंग करनी पड़ती है, हमने जब पढ़ा था, ठीक है जी। तो थर्ड स्टेटमेंट है कि India is among the largest producer of aluminium air batteries in the world, ये भी गलत है आपकी स्टेटमेंट, है ना, क्योंकि अभी इंडिया ने तो किया है, तो एग्रीमेंट किया है। देखो state owned Indian Oil Company entered a joint venture with Israel company ताकि एल्यूमिनियम एयर टेक्नोलॉजी बैटरी बनाए, तो यहाँ पे तो अमंग द लार्जेस्ट वाली तो बात ही नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं, ये हमने पढ़ा था लिथियम आयन बैटरी के बारे में, aluminium air battery versus lithium ion battery के बारे में डिटेल के अंदर पढ़ा था, है ना। ओके, तो आगे क्वेश्चन है twenty fourth, consider the following in context to application of carbon fourteen. Carbon fourteen जो है, जिसे कार्बन डेटिंग के लिए यूज़ करते हैं, हमने डिस्कस किया था, उसके बारे में कहते हैं एप्लीकेशन के बारे में बताओ। फर्स्ट स्टेटमेंट है can be use to test safety and efficacy of drug. Second, to study plankton and other forms of sea life revealing how water of the ocean circulate, ठीक है जी। Third statement to to determine the age of fossil like dinosaurs. Select the correct code, one only, one and two only, two and three only, all of the above, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट देखते हैं, एफिकेसी ड्रग की एफिकेसी के लिए है, हमने इंजेक्ट करनी है, उसके बाद पता चल जाता है ना, तो ये हमने डिस्कस किया था। उसके बाद प्लैंकटन के लिए ये भी हमने डिस्कस किया है। Third statement is wrong, age of fossil तो ठीक है लेकिन डायनासोर नहीं, क्यों? क्योंकि आपको पता है हाफ लाइफ कितनी है, हाफ लाइफ उसकी है फाइव सेवन थ्री जीरो, तो अगर हम टोटल इसकी जितनी भी हाफ लाइफ है वो भी लगाते हैं तो हमें मैक्सिमम ये फिफ्टी थाउजेंड के करीब तक लेके चलता है, कि इससे जो पुराना है उसका तो ये डिटरमाइन नहीं करेगा, क्योंकि अगर मान लो फिफ्टी थाउजेंड ईयर के पहले उसकी बॉडी के अंदर कार्बन फोर्टीन अकमुलेट था, वो धीरे धीरे करके ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, तो हमें ये तो बताएगा नहीं, ठीक है जी, तो इसीलिए ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। अगर आपने और इसके अंदर पढ़ना है तो ये देखो carbon fourteen is half life is only five seven zero three zero, तो ये मैक्सिमम कितना बताता है फिफ्टी थाउजेंड ईयर ओल्ड, ठीक है। लेकिन जो डायनासोर्स हैं ये तो बहुत ही मिलियन ईयर्स और सम बिलियन ईयर्स तक पुराने हैं, तो इट मीन्स कि अगर इनकी बॉडी के अंदर कार्बन फोर्टीन होगा वो तो बिल्कुल अब तक ज़ीरो हो गया। तो इट मीन्स कि अब और क्या मेथड है, और भी आइसोटोप्स हैं जैसे यूरेनियम two thirty eight, uranium two thirty five, potassium, इनकी हाफ लाइफ ज़्यादा है as compare to carbon fourteen, तो इसलिए हम इसको यूज़ कर पाएंगे। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, इजी क्वेश्चन के अंदर आएगा ये। The Ken Betwa linking project aims to transfer surplus water from Ken river to Betwa is a major threat to, किससे मेजर थ्रेट है, किसको? Kanha tiger reserve, Panna tiger reserve, Bandhavgarh tiger reserve, Pench tiger reserve. तो ये आप बहुत ही इजी क्वेश्चन है, हमने ये इजी के अंदर आएगा तो हमने ये डिस्कस भी किया था कि पन्ना टाइगर रिजर्व के अंदर यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ठीक है जी। तो ये पन्ना टाइगर रिजर्व के अंदर हमने पढ़ा है, ठीक है। तो ये है ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आपने ऑनेस्टली करने हैं। अगर आप, क्योंकि लाइव के अंदर तो बहुत से बच्चे बीच में ऐसे निकल जाते हैं कि हाँ ठीक है, तो यहाँ पे ये आपके ऊपर है, आपने वीडियो देखनी है, स्टॉप करके अपना आंसर कॉपी के ऊपर लिखो और कमेंट बॉक्स के अंदर बताना कि किसके कितने मार्क्स हैं। तो देखेंगे हम कि मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट कहाँ लाई करते हैं, तो उसके हिसाब से हम थोड़ा सा उसको स्ट्रेटजी को भी मॉडिफाई करेंगे कि अगर वहाँ पे कुछ ज़रूरत हुई। So this is all for today, thank you very much.